आप सभी का पंकज इकोनॉमिक्स आर्ट्स में स्वागत है। और आज हम लोग बात कर रहे हैं स्पेशली इकोनॉमिक्स के विद्यार्थियों के लिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का कॉल या फिर मैसेज आ रहा था कि सर इस साल का जो बीए में जो हम लोग एडमिशन ले रहे हैं सीबीसीएस के तहत, सीबीसीएस मतलब चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, उसकी हम पढ़ाई कैसे शुरुआत करेंगे। ये जो बीए है ये बेसिकली ये बीए रिसर्च डिग्री मिलेगा आपको, बीए इकोनॉमिक्स रिसर्च। पहले बीए ऑनर्स होता था, ये आपका चार वर्षों का कोर्स है। और इसमें हम क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ाई शुरुआत करेंगे, यदि आपने बीए में इकोनॉमिक्स रखा है तब इस पर हम लोग आज विस्तार से चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे और आपको एक अच्छा रास्ता मिलेगा कि यदि आपने इकोनॉमिक्स कभी नहीं पढ़ा है तब कैसे शुरुआत करेंगे। और कुछ लोग इकोनॉमिक्स पढ़े हैं, इकोनॉमिक्स जनरली वो बच्चे पसंद करते हैं जिनका इंटरमीडिएट में साइंस रहा है और आगे ह्यूमैनिटीज़ को चयन किया है। वैसे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनका ट्वेल्थ में, एलेवन ट्वेल्थ में कॉमर्स रहा है और आगे इकोनॉमिक्स का चयन किए हैं। तो इसमें कैरियर ऑप्शन बहुत है, इस पर मैंने पहले ही वीडियो बनाया है, लेकिन आज हम डिस्कशन करेंगे कि कौन-कौन सी पुस्तक पढ़ेंगे BA CBCS में। यदि बीए पार्ट वन के विद्यार्थी हैं तो आप अपनी इकोनॉमिक्स की पढ़ाई की शुरुआत कैसे करेंगे। मैं कुछ बुक्स आपको बता रहा हूँ जिसके द्वारा आप जो है अपनी स्टडी शुरुआत कर सकते हैं, है ना। आप अपनी स्टडी इसमें शुरुआत कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं। वैसे देखिए जो अभी आया है, जो अभी तक का जो डिस्कशन है उसमें से यही पता चल रहा है कि जो बीए में पढ़ना है, है ना, जो बीए में पढ़ना है, बीए पार्ट वन में हम हर विषय का बना रहे हैं वीडियो, जैसे इस इंफॉर्मेशन हमें अवगत हो रही है। तो जो बीए में है, बीए इकोनॉमिक्स में जो सेमेस्टर वन है, तो सेमेस्टर वन में आपको माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स पढ़ना है। हो सकता है कुछ चेंज हो, लेकिन पटना विश्वविद्यालय में पढ़ना है सेमेस्टर वन में माइक्रो इकोनॉमिक्स। देखिए माइक्रो इकोनॉमिक्स पेपर वन और पेपर टू में मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ना होगा। इसके अलावा और भी आपके चॉइस के हिसाब से आप पेपर उसमें चुनिएगा, लेकिन इकोनॉमिक्स में ए माइक्रो इकोनॉमिक्स और ए मैक्रो इकोनॉमिक्स, माइक्रो इकोनॉमिक्स और sorry mathematical method of economics होगा, माइक्रो इकोनॉमिक्स और दूसरा होगा मैथमेटिकल मेथड ऑफ इकोनॉमिक्स, ये दो पेपर होगा। इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो इकोनॉमिक्स कभी नहीं पढ़े हैं। अगर आप इकोनॉमिक्स पहले से पढ़े हैं इलेवन ट्वेल्व में तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डायरेक्टली जो है शुरुआत कर सकते हैं। कुछ पुस्तक का नाम मैं बताता हूँ, पुस्तक तो बहुत सारी है, उसमें जो इम्पोर्टेंस पुस्तक है, वैसे देखिए <clears throat> यदि अंग्रेजी आपकी अच्छी है या थोड़ी सी भी अच्छी है तो principle of economics Case and Fair का आता है, के Charles E Case and Ray E Fair, क्या के एक किताब आती है प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, इससे आप शुरुआत करें। और दूसरी किताब आती है इंटरमीडिएट माइक्रो इकोनॉमिक्स, इसका एडवांस माइक्रो इकोनॉमिक्स भी आता है, लेकिन आप इंटरमीडिएट माइक्रो इकोनॉमिक्स लीजिएगा, है ना, हेल आर वेरियन, यानी वेरियन के नाम से पुस्तक फेमस है। ये बहुत आसानी तरीके से दोनों पुस्तक मार्केट में आपको मिल जाएगा। ये दोनों फॉरेन ऑथर्स की बुक्स है जो आसानी से मिल जाएगा। इसके अलावा ये एक बुक्स है जो इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स है। अगर आपने एलेवन ट्वेल्थ में नहीं रख पढ़ा है इकोनॉमिक्स तो आप ये रेफरेंस बुक एनसीईआरटी पर बेस्ड है, ये आप ले सकते हैं। ये धनपत राय पब्लिकेशन का संदीप गर्ग की पुस्तक है। और ये दूसरा वॉल्यूम है मैक्रो इकोनॉमिक्स का। देखो ये मैक्रो इकोनॉमिक्स का है, ये आपका किसका है तो ओहरी एंड जैन का है। ये देख पुस्तक देख लीजिए, कलर वगैरह चेंज होता रहता है। ये मैक्रो इकोनॉमिक्स है। तो बेसिकली इसमें जो नेशनल इनकम अकाउंटिंग है बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ है और ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, अभी से लेके आपको पीजी तक, नेट तक आपको काम देगा ये दो इसमें, है ना। और ये माइक्रो को पूरा का पूरा पढ़ जाइए, एक बार कम से कम पूरा का पूरा पढ़ जाइए। आप शुरू, अगर आपने बीए में इकोनॉमिक्स रखे हैं, पहली बार पढ़ रहे हैं, तो शुरुआत कहाँ से करेंगे? तो शुरुआत आप यहाँ से करें, इस पुस्तक से करें। और उसके बाद जो है इस पुस्तक, ये पुस्तक बेस देगा, बहुत कुछ नहीं लेकिन हाँ पूरा बेस आपको बना देगा। बहुत सारा टूल्स है जो आप सीख जाइए, ग्राफ वगैरह सीख जाइएगा आसानी से। उसके बाद जो है ये पुस्तक तो हम इसको रामायण मानते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स का, इंडियन ऑरिजिन के जो स्टूडेंट है, ये एच एल आहूजा की पुस्तक है, इसको भी हम लोग पढ़ते हुए बड़े हुए हैं। ये काफ़ी अच्छी पुस्तक है, ये दोनों मीडियम में मार्केट में आपको आसान तरीके से मिल जाएगा। ये एडवांस इकोनॉमिक थ्योरी है एच एल आहूजा का, ये भी आपको अभी पुस्तक खरीदेंगे, अभी से लेकर पीजी तक आपको काम देगा, दोबारा पुस्तक खरीदने नहीं पड़ेगा, है ना। तो नंबर वन पे ये हो गया, नंबर टू पे हो गया। ये दोनों किताब देखिएगा साथ साथ ही देता है, लेकिन कोई पुरानी किताब ही मिल जाए तो आपको काम चल जाएगा, इसमें कोई चेंज उंज होता नहीं है ना, पुरानी किताब भी आपको चलेगा। मैं, है ना, एक किताब दोनों जुड़वा लीजिएगा, या अभी ई भी लीजिए तो काम चलेगा। और ये पुस्तक तो बहुत अच्छी पुस्तक है, ये दोनों पुस्तक बहुत अच्छी पुस्तक है। दोनों पुस्तक को आराम से पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। डेली तीस से तीस, चालीस, पचास पेज पढ़ने की क्षमता डेवलप कीजिए। और जब भी पढ़िए तो पेंसिल और कलम हाथ में रख के पढ़िए। बहुत सारे डायग्राम होता है जो बनाना होगा, डायग्राम इसमें आपको सिखा दिया जाएगा। और इसके अलावा एक सोम सीरीज की किताब आती है, सोम सीरीज की, ये हर किताब दुकान में नहीं, अगर ऑनलाइन तो काफ़ी महंगी देगी, पुरानी पुस्तक है, या फिर आपको बाज़ार में, पटना के बाज़ार में अगर आप हैं या ऑनलाइन कहीं से पुस्तक मंगा सौम सीरीज का, तो सौम सीरीज से क्या फ़ायदा होगा, जो भी ग्राफ वगैरह में आपको समस्या आती है हर का, वो माइक्रो का भी आता है, मैक्रो का भी आता है, इंटरनेशनल का भी आता है, वो सभी मैथमेटिकल का भी आता है, स्टैटिस्टिक्स का भी आता है, सभी का आता है, तो उसको पढ़ लीजिए। लेकिन शुरुआत आपको यहाँ से करना है। उसके बाद जो मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स है, तो ऐसे समान तौर पर यहाँ जो आपका जो पुस्तक हम पढ़ते हैं मेहता एंड मदनानी का, उसमें बहुत सारी गलतियाँ हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, वो आपका बेस हो सकता है। लेकिन एसी चियांग की किताब आती है मैथमेटिकल मेथड का, उसको आप ले सकते हैं, एसी चियांग का मैथमेटिकल, और आर जी एडलन का मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स ले लीजिए। R G E D L N में मैथमेटिकल पार्ट का जो मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स का जो बेस है, जो थ्योरेटिकल पार्ट है, बहुत अच्छे तरीके से दिया है। अभी नाइन टेंथ एलेवन ट्वेल्व मैथ जो पढ़ते थे, वो मैथ पढ़ते थे, अब आपको सीखना है कि how you have to use the mathematical tool in economics, mathematical tool को इकोनॉमिक्स में कैसे यूज करना है उसको सीखेंगे। जैसे आप कोई भी चीज़, कोई इक्वेशन पढ़ते हैं, उस इक्वेशन का मतलब जाने का प्रयास नहीं करते हैं। अब इकोनॉमिक्स में जब है कि हम लोग मैथमेटिक्स को यूज करते हैं, उसको समझना है, थोड़ा सा ज्योमेट्री है, थोड़ा सा अलजेब्रा है, सब कुछ है, अब उसको थोड़ा समझने, यदि आपने इकोनॉमिक्स रखा है तो ठीक हो जाएगा, पढ़िएगा तो ठीक हो जाएगा, उसमें किसी तरह का समस्या आपको नहीं आएगा। या एक हिंदी मीडियम विद्यार्थी के लिए गणितीय अर्थशास्त्र आती है, साहित्य भवन पब्लिकेशन के आते, मैं देख रहा था, काफ़ी अच्छा कंटेंट इसमें भी है, इससे भी आप हेल्प ले। देखिए पुस्तक आपके पास होना चाहिए, आप चाहिए हर कुछ हम नेट से उठा ले तो नहीं काम चलेगा। पुस्तक अच्छी होगी, पुस्तक को पढ़ने की क्षमता डेवलप कीजिए, यानी कि आप ए सी चियांग का ले लीजिएगा या मैथमेटिकल मेथड फॉर इकोनॉमिक्स सुदर्शन का भी आता है, लेकिन जरूरत नहीं हम लेने के लिए कह रहे हैं, ए सी चियांग का ले लीजिए, R G D L N का ले लीजिए, और मेहता मदनानी जो कॉलेज वगैरह में रेफर किया है तो उसको पुस्तक को भी अपने साथ रखिए और इस पुस्तक को लीजिए। हिंदी मीडियम में है लेकिन पुस्तक काफ़ी अच्छी है, अंग्रेजी मीडियम के विद्यार्थी के भी इसको पढ़ सकते हैं। इसका कंसेप्ट बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ है। जिस तरह के क्वेश्चन हमारे विश्वविद्यालय में, हमारे कॉलेज स्तर पर पूछे जाते हैं, उसका काफ़ी सॉल्यूशन इसमें दिया है। फिर स्टैटिस्टिक्स है, स्टैटिक्स तो आप यदि स्टैटिक्स नहीं पढ़े हैं तो नाइन्थ में टेंथ में भी स्टैटिक्स पढ़े होंगे आप थोड़ा बहुत। उसके बाद आपका जो है जो एलेवेंथ का स्टैटिस्टिक्स होता है उसको पूरा पढ़िए, पूरा शुरू से लेके पूरा तक। वो आगे आप पीएचडी करोगे या फिर नेट करोगे तो रिसर्च मेथोडोलॉजी का जो टॉप सिलेबस है उसमें बहुत सारा टॉपिक कवर उसमें हो जाता है आसानी तरीके से। तो एलेवेंथ वाला किताब ले लीजिएगा और साथ में आपको एक किताब है S P Gupta and M P Gupta या गुप्ता एंड कपूर, एक किताब अच्छी है, इसमें आपका पूरा सिलेबस कवर अच्छे तरीके से करा दे रही है, इसलिए इसकी इस पुस्तक को आप मार्केट से उठाकर ले सकते हैं। या फिर मैं एक और पुस्तक आपको बता दूं, इस पुस्तक को भी स्टैटिक्स में यदि आप रखे हैं तो ये पुस्तक भी आप ले सकते हैं। देखो ये एस पी गुप्ता की स्टैटिस्टिकल मेथड है, देखिए ध्यान से, इस पुस्तक को ले सकते हैं, ये पुस्तक काफ़ी अच्छी है। अभी लीजिएगा, आपको पीजी तक कोई किताब की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो एक इस तरीके से पढ़ाई करना, पुस्तक बहुत है लेकिन कुछ सेलेक्टेड बुक्स मैंने बता दिया हूँ, जिसको आप मार्केट से ले लीजिए। इन्वेस्टमेंट है लेकिन ये इन्वेस्टमेंट आपका बेकार नहीं जाएगा। और पुस्तक से पढ़ने का प्रयास कीजिए। नेट पर तो लोग पढ़ते हैं, नेट अच्छी चीज़ है, लेकिन पुस्तक पढ़िएगा, पढ़ने की क्षमता, लिखने की क्षमता आप अपने अंदर डेवलप कीजिए। और जब आप पढ़ते हैं, इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, तो नोट्स बनाइए पॉइंट वाइज करके, क्योंकि अभी पढ़ते हैं अभी अच्छा लग रहा है, बाद में भूल जाइएगा। तो नोट्स बनाने से क्या होगा, आपका जो चीज़ें याद रहेगी। और दूसरी, नोट्स जब बनाते हैं, मान लीजिए कोई, कोई एक पारा उठाए तो कहाँ से लिखे, क्वेश्चन फेयर से लिखे, कितना पेज नंबर से लिखे, इंटरमीडिएट माइक्रो इकोनॉमिक्स से पढ़े, कितना, कितना कौन सा पेज पढ़े, रावलपिंडी की किताब आती है, है ना, एम एल सेठ की किताब आती है, एच ए, आपका उसके बाद पी एल मेहता की किताब आती है। बुक्स की कमी नहीं है, पुस्तक की कमी नहीं है, कौन सी पुस्तक आपको अच्छी लगती है। लॉ ऑफ डिमांड जो पढ़िएगा एलेवेंथ की किताब में वही दिया रहेगा आगे की किताब में, लेकिन लॉ ऑफ डिमांड तो बेसिक ना है, डिमांड का बहुत सारा मॉडल आपको आया है अलग अलग व्यक्ति के द्वारा, तो पूरा आपको पढ़ने के लिए इस किताब में जाइए तो आपको पता चलेगा कि डिमांड क्या है। डिमांड तो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, लेकिन पूरा चीज़ यानी इसमें एक पुस्तक में आपको सब कुछ मिलेगा, थोड़ा बहुत सब कुछ मिलेगा माइक्रो इकोनॉमिक्स का। इसलिए इस पुस्तक को हम लोग बहुत रेस्पेक्ट करते हैं, बहुत मानते हैं, और आप भी कोई मानना, आपको भी इससे लगाव रखना होगा। बाकी ये जो किताब है बेसिक किताब है, यहाँ तो लोग इसको रेफर नहीं करते, हम रेफर करते हैं। थोड़ा सा मैथमेटिकल आपको होना होगा, थोड़ा सा मैथमेटिकल टूल सीखना होगा, थोड़ा सा इंटरमीडिएट का जो डिफरेंस फंक्शन वाला पार्ट है, function differentiation one variable, differentiation two variable, maxima minima one variable, maxima minima two variable, maxima minima three variable, Lagrange multiplier, इतना सीख लीजिएगा तो आपको पुस्तक समझ में आना शुरू हो जाएगी। थोड़ा सा मैथमेटिकल इसमें रहता है। फिर कुत्सियानी का भी पुस्तक आती है, तो मैं अभी बता रहा हूँ पुस्तक तो बहुत है, लेकिन पहले स्टार्ट कीजिए, है ना, क्योंकि अभी फिर आपको एग्जाम होगा दिसंबर में, हर छः महीने में एग्जाम होगा, लेकिन चार ही महीने में एग्जाम ले लेती है, समय समय पे एक रिजल्ट देना होता है, इसलिए पढ़िए और उसके बाद एग्जाम दीजिए, फिर पढ़िए। लेकिन जो सिलेबस है उसको अगले चार साल में पूरी तरीके से पढ़ जाइएगा तो I think अब आप यदि बीए करके निकलते हैं और चारों साल में पढ़ते हैं, देखिए कॉलेज हो या कोचिंग संस्था हो, आपको एक अच्छा गाइडलाइन देती है। कोचिंग से फ़ायदा क्या होता है कि चारों साल का सिलेबस पढ़ लेते हैं, लाइव क्लासेज भी चलता है, रिकॉर्डिंग लेक्चर्स भी रहता है, उसको बार बार देखते हैं और इस तरीके से अपने आप में सुधार ला सकते हैं। तो यदि आपने इकोनॉमिक्स रखा है तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, इकोनॉमिक्स का बेसिक चीज़ पूरी तरीके से सिखा दूंगा यदि आप चार साल तक लगातार क्लास में रहते हैं तब। क्लास में तो कम से कम रहिए।
जिस तरीके से साइंस वाले विद्यार्थियों को फिजिक्स लगता है उल्टा पुल्टा सब्जेक्ट, उसी तरीके से इकोनॉमिक्स लगता है। लेकिन जब पढ़ना शुरू कीजिएगा तो इतना इंटरेस्टिंग पेपर है जितना कभी सोचे भी नहीं होगा। कैरियर तो बहुत है, कैरियर के बारे में मैंने बताया था, इसमें स्पेशली यूपीएससी आईईएस की एग्जाम करवाती है, इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज करवाती है आईईएस के अलावा। इसके अलावा आरबीआई में बहुत सारा पोस्ट है जो इकोनॉमिक्स वाले को मिलता है, नीति आयोग में पोस्ट है, लेक्चररशिप है, तो बहुत सारे पद है, CSO central statistical organisation, NSSO में, इन सभी जगहों पे आजकल बहुत सारे बैंक में सिर्फ इकोनॉमिक्स का डिमांड हो रहा है। इकोनॉमिक एडवाइजर का पद होता है मंत्रालय में, है ना, सरकार के लिए पद, तो बहुत सारे ऑप्शन हैं। लेकिन पढ़िएगा, इन सिर्फ इकोनॉमिक्स का डिग्री ले लेने से कहिएगा हम बहुत कुछ कर जाएंगे तो संभव नहीं है। यदि आपने अर्थशास्त्र लिया है, अर्थशास्त्र का चयन किया है, तो पूरी अच्छे तरीके से किताबों को पढ़ें, किताबों से प्यार करें, किताबों से मोहब्बत करें, तभी ये आपको भी मोहब्बत करेगा। यदि आप इसको नेग्लेक्ट कीजिएगा थ्रू होगा, एक तरफा नहीं चलेगा। यानी आपको इससे लगाव रखना होगा। यदि आप शुरू से ही, यदि आपने बीए में इकोनॉमिक्स रखा है और शुरू से ही पढ़ते हैं तो आपको किसी तरह की परेशानी किसी स्टेज पर नहीं आएगा, हर कुछ आसानी तरीके से सीखते चले जाइएगा। I think हमारा ये छोटा सा सुझाव, ये जो लेक्चर है, आप सभी अर्थशास्त्र के विद्यार्थियों के लिए, इकोनॉमिक्स पढ़ने विद्यार्थियों के लिए लाभप्रद होगा। धन्यवाद।